Hello students, this is GAJJU SIR. Welcome to all my dear students. Students, मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ idioms and phrases का एक practice वीडियो। तो इसमें हम 10 यहाँ पे, अ, idioms and phrases discuss करने वाले हैं, क्योंकि आपको मैं यहाँ पे एज ए बाइट के रूप में दे रहा हूँ। वैसे तो मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि idioms and phrases मैं यहाँ पे वन टू फिफ्टी यहाँ पे डिस्कस करूँगा। और फ्रेंड्स, ये हर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इंपॉर्टेंट है, चाहे वो एसएससी का एग्जाम हो, चाहे वो एयरफोर्स का एग्जाम हो, एनडीए का हो, नेवी का हो। और प्लस मैं आपको इंपॉर्टेंट बात मैं बताऊंगा फ्रेंड्स, ये idioms है, ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए तो न्यू पैटर्न पे है। क्या कहा मैंने, फिर से रिपीट करना चाहूँगा मैं, न्यू पैटर्न के ऊपर आधारित ये idioms and phrases है। और न्यू पैटर्न कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, उसी के आधार पे हमने ये क्वेश्चन सीरीज आपके लिए बनाई है। तो फ्रेंड्स, आप इसको ध्यान से देखिएगा, ध्यान से समझिएगा और एक एक क्वेश्चनों को हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। अब बैंक वाले स्टूडेंट सोच रहे होंगे बैंक के लिए इंपॉर्टेंट है कि नहीं है, बिल्कुल है भाई। सेंटेंस इंप्रूवमेंट आता है, ठीक है, या फिर पैसेज आता है, उसमें कई बार idioms देके आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो उनके लिए भी इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट है, चाहे वो आर्टिकल हो, चाहे वो एडिटोरियल हो, उसमें भी idioms आपसे पूछी जाती है। तो मैं बता दूँ, यहाँ बैंक के स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट है, मतलब यहाँ पे हम एक एक चीज़ को यहाँ डिटेल से समझने वाले हैं। तो मैं स्टार्ट करूँगा, don't waste time, let's start this session. Okay friends, directions में दिया हुआ वन टू फिफ्टी है। और वैसे मैं आपको एक बात बताऊँ तो idioms है वो क्या है जी, वो इनफाइनाइट है, अ, लेकिन यहाँ पे जो हम बात करेंगे वो इंपॉर्टेंट रहेंगे और एग्जाम में हूबहू टकराएंगे, डिट्टो ऐसे कैसे आपको मैच हो जाएंगे जी एग्जाम में। तो ध्यान से देखिएगा, in each of the following sentence, प्रत्येक सेंटेंस में, ओके, आपको पता है कि ईच ऑफ, मैं यहाँ ग्रामर डिस्कस करूंगा, ईच ऑफ के बाद में आगे वाला नाउन कैसा आता है भाई, प्लूरल आता है, लेकिन वर्ब कैसी आती है, सिंगुलर आती है। वैसे प्लूरल भी आती है, लेकिन मैं डिटेल से डिस्कस करूंगा वो कब आती है, रिलेटिव प्रोनाउन आने पर उसके पास वाले के अनुसार लगाते हैं, लेकिन वो ग्रामर के सेशन में आपको डिस्कस किया जाएगा। एक एक क्वेश्चन को मैं ग्रामेटिकल तरीके से यहाँ ऊपर ऊपर का देखने वाला हूँ और आप ध्यान समझिएगा। एन इडियोमेटिक एक्सप्रेशन, यहाँ इडियोमेटिक एडजेक्टिव है, एन एडजेक्टिव है, यहाँ पे आप कहो तो आर्टिकल है वैसे, और एक्सप्रेशन नाउन है, यहाँ साउंड देख रहा है इडियोमेटिक का और एक्सप्रेशन नाउन के अनुसार आ रहा है। तो मैं यहाँ आप समझाना चाहूँगा फ्रेंड्स, क्या देखिएगा, an idiomatic expression for a proverb, यहाँ पर इडियोमेटिक एक्सप्रेशन प्रोवर्ब्स या idioms दी गई है, हाईलाइटेड किया गया, देखो येलो वाला कलर है, इससे हमने हाईलाइट किया उन idioms को, जिससे आप ध्यान से उनको पढ़ सके। और सेलेक्ट द अल्टरनेट, आपको वो अल्टरनेट, वो विकल्प चुनना है विच बेस्ट डिस्क्राइब, सबसे अच्छा वर्णन करता है, सबसे अच्छा डिस्क्राइब करता है। It use in the sentence, जो सेंटेंस सबसे अच्छा डिस्क्राइब करता है उसी को आपको आंसर मानना है, उसी को आपको क्या करना है, टिक करना है, क्लिक करना है। तो मैं यहाँ स्टार्ट करूँगा। मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है आपसे, तो ध्यान से देखिएगा। और सेंटेंस के थ्रू है भाई, सेंटेंस के थ्रू आपको बताया गया, सेंटेंस के थ्रू ही एग्जाम में यहाँ पे पूछे जाएंगे, तो practice भी पूरी की पूरी सेंटेंस के थ्रू यहाँ पे की जा रही है। ओके फ्रेंड्स, तो देखिएगा क्या दिया है। देयर, देयर देखो इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है, इसके अनुसार कभी वर्ब नहीं आती है, वर्ब बाद वाले नाउन के अनुसार आती है। तो देयर वाज नो अपोजिशन, कोई विरोध नहीं था, टू द न्यू पॉलिसी, नई जो रीति थी उसका कोई विरोध नहीं था, बाई किसके द्वारा, रैंक फाइल ऑफ गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के क्या रैंक फाइल। अब रैंक फाइल का मतलब क्या, गवर्नमेंट के वो रैंक फाइल, रैंक फाइल का मीनिंग क्या है, तो द ऑफिशियली मशीनरी, यहाँ पे मशीनरी का मतलब होता है ढांचा या प्रशासन। तो ऑफिशियली यहाँ पे मशीनरी की बात हो रही है या ऑर्डिनरी मेंबर्स की बात हो रही है, मेजोरिटी की बात हो रही है, तो किसकी बात हो रही है भाई? तो रैंक एंड फाइन का फ़ाइल का मतलब क्या होता है? तो देयर वॉज़ नो अपोजिशन, कोई विरोध नहीं था किसका? टू the new policy, जो नई नीति थी उसका, इसके द्वारा rank file of the government. Government के क्या? तो गवर्नमेंट के हमेशा जो रैंक और फाइल होते हैं वो क्या होते हैं? ऑर्डिनरी मेंबर्स होते हैं। तो फ्रेंड्स का सही आंसर है वो क्या है? रैंक एंड फाइल idioms आपसे पूछी जाए सेंटेंस के थ्रू, तो उसका मतलब होता है the ordinary members. I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो याद रखिए रैंक एंड फाइल क्या होती है, गवर्नमेंट की क्या होती है, ऑर्डिनरी पर्सन होते हैं, सामान्य जो लोग होते हैं उनको हम यहाँ पे आंसर टिक करेंगे ऑर्डिनरी मेंबर्स। तो याद रखिएगा रैंक एंड फाइल को मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, क्या मतलब हो गया भाई? The ordinary members. I hope कि आपको ये क्वेश्चन ध्यान में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, पढ़ना चाहूँगा मैं, द क्लर्क. क्लर्क कौन? तो क्लर्क पढ़ेंगे। क्लर्क ने wipe the nose. Wipe the nose का मीनिंग क्या होता है? जैसे वाइप का मतलब साफ करना होता है, नोज। क्लर्क ने नोज साफ कर, किसकी नोज साफ कर दी? ऑफ his employer, अपने ही बॉस की, अपने ही मालिक की। नियोक्ता और मालिक होता है, एम्प्लॉयर क्या होता है? मालिक। अपने ही मालिक की क्या कर दी? नाक साफ कर दी। By submitting a false bill, और गलत बिल क्या कर दिया? सबमिट कर दिया। इसकी वजह से क्या हुआ? Was dismiss from the job, उसको जॉब से निकाल दिया गया था। मैं आपको समझाना चाहूँगा थोड़ा सा कि क्लर्क ने क्या कर दिया भाई, अपने ही मालिक के साथ क्या गलत बिल यहाँ सबमिट कर दिया है, जिसकी वजह से उसको जॉब से बाहर निकाल दिया गया है। यहाँ पे वॉज प्लस वी थर्ड, ये क्या है जी? यहाँ पे बी प्लस वी थर्ड, जहाँ पे भी सेंटेंस में बी प्लस वी थर्ड आए वो पैसिव वॉइस का होता है। किसका होता है भाई? पैसिव वॉइस का होता है। बी है उसके बच्चे होते हैं, वो चाहे इज एम आर हो, वॉजवर हो, हैज हैड हो, यदि उनके साथ क्या लगा है जी? वी थर्ड लगा हुआ है, मतलब बी वर्ब के साथ, बी वर्ब के साथ होना चाहिए। बी के बच्चे क्या इज एम आर है, वॉजवर है और बीन है और बींग है, इसके बच्चे इसके साथ वी थर्ड लगाओ पैसिव वॉइस है। बी प्लस वी थर्ड होती है वो पैसिव होती है। तो यहाँ पे मैं बात करूंगा क्लर्क ने वाइप द नोज, इसका मतलब क्या है? नाक साफ कर दी। पता ही नहीं लगा भाई, अब आप मैं आपकी नाक साफ करूंगा, मतलब आपके नीचे से आपकी नाक नाक साफ कर दी है, आपको बाद में पता लगता है। इसका मतलब मैंने आपकी नाक साफ की, मतलब आपके नीचे से काम किया है, नाक यहाँ नीचे बहती है, मतलब उसे याद करने की कोशिश करवा रहा हूँ मैं आपको कि नाक साफ करने का मतलब क्या, वाइप द नोज़ का मतलब क्या है, मतलब क्लीन द नोज़. सचमुच में नाक में कुछ कचरा वचरा आ रहा था, पानी वानी आ रहा था, उसको साफ कर दिया ना भाई, ऐसा मीनिंग होता ही नहीं है idioms का। एग्जैक्ट मीनिंग तो आता नहीं, जैसा सेंटेंस वर्ड दिए वैसे मीनिंग तो आता ही नहीं है। चीटेड धोखा किया है, अभी उस गाली दी है, स्लेप्ट चांटा मार दिया, नन ऑफ this इनमें से कोई नहीं। तो बैंक में वैसे पांच पांच ऑप्शन आते हैं आजकल, तो इसका मतलब वाइप द नो, नीचे से कोई काम करना मतलब चीटेड, धोखा दिया भाई साहब। भाई साहब ने क्या दे दिया भाई? धोखा दे दिया। तो याद रखना बच्चे, वाइप द नोज का मतलब होता है चीटेड, धोखा देना। वाइप द नोज का मतलब क्या होता है, एक बार बोलेंगे स्टूडेंट, अरे बोलिए भाई क्या होता है? चीटेड, धोखा देना। तो ये भी ध्यान में आ गया होगा। नेक्स्ट idiom की तरफ चलता हूँ।
नेक्स्ट ईडियम क्या है भाई मेरा, ध्यान से देखिएगा। I have a bone to pick, I have, देखो मेरे पास क्या है, मेरे पास हड्डी है, यदि इस बोन को to pick with you, you in this matter. अब मैं यहाँ पे थोड़ा समझाने की कोशिश करूँगा। मान लो आपकी हड्डी है या आपकी ये स्किन है, ये मान लो आपका हैंड है और ये आपकी हड्डी है, स्किन है, इसको मैं पिक उठाने की कोशिश करूँगा तो आप क्या करोगे, अरे बाप रे, ऐसे बोलोगे ना, अरे बोलोगे नहीं बोलोगे बाप रे। और आपकी यदि कोई हड्डी ऐसे खींचता है या आपकी स्किन को कोई खींचता है तो आप क्या करते हो, खींच के उसको थप्पड़ मारते हो। तो बोन आई हैव, आपके पास तो बोन है, उसको क्या किया, पिक उठाने की कोशिश की, इसका मतलब आप क्या हुए, मतलब इस बात से समझेंगे आप क्या होंगे, एन एग्रीमेंट, आप ऐसे कहोगे आई I am in agreement, मैं समझौता हूँ भाई, और, और खींच मेरी खाल, मेरे खाल को चिकोटी मार, खींच के मार भाई, ऐसा थोड़ी कहोगे यार, आप थप्पड़ मारने की कोशिश करोगे, ठीक है। अगला है I am angry, गुस्से में लाल हो जाओगे, गुस्से, क्या कर दिया मेरी खाल कैसे खींच रहा है ऐसे। इनडेबिटेड, तो फ्रेंड्स इनडेबिटेड का मतलब क्या होता है, ऋणग्रस्त हो जाओगे, एहसानमंद हो जाओगे ना भाई, ऐसे एहसानमंद थोड़ी हो गए यार, मजा आ रहा है, एहसानमंद हूँ तेरा भाई, एक बार और कर, ऐसा थोड़ी कहोगे। या will join hands, या आप भी ज्वाइन कर लोगे भाई, तू भी खींच मैं भी खींचता हूँ, ऐसा नहीं है। यदि आपकी कोई खाल को पकड़ के खींचता है या आपको चिकोटी काटता है तो आपको I am in agree, आप गुस्सा होगे भाई, क्या हो जाओगे, गुस्सा। तो बोन को पकड़ के पिक किया तो आप क्या हो गए, गुस्सा हो गए, ठीक है। नेक्स्ट ईडियम की तरफ चलता हूँ। तो फ्रेंड्स मेरा नेक्स्ट ईडियम है वो क्या है, the new CM, नए सीएम ने स्टक, देखो स्टक नाउन भी होता है और वर्ब भी होता है, दोनों की चर्चा मैं यहाँ पे करने वाला हूँ। नाउन में तो मतलब क्या होता है, वर्ब में क्या होता है। नाउन में देखो एक वर्ड होता है S T I C K stick, उसका मतलब होता है लकड़ी या छड़ी। वर्ब में इसका मतलब होता है स्टक, ये सेकंड फॉर्म है यहाँ पे, वर्ब में इसका मतलब होता है चिपकना, ओके। तो यहाँ पे मैं डिटेल से डिस्कस करूँगा। The new CM, नए सीएम ने stuck his neck out today, आज की बात हो रही है, एंड प्रॉमिस और वायदा किया, क्या वायदा किया था, टेन के जी फ्री वीट, दस किलो गेहूँ एक मंथ का वो फ्री बांटने वाला है, मतलब प्रॉमिस किया उसने। फॉर रूरल फैमिलीज, मतलब ग्रामीण जो परिवार है, ग्रामीण जो क्षेत्र के जो लोग हैं, ग्रामीण परिवार के लोग हैं, उनको एक दस के जी गेहूँ वो एक महीने में देने वाले हैं, ऐसा वायदा उन्होंने किया था। तो इसका मतलब क्या हुआ, स्टक यानी उसने चिपक गया था इस नेक, चाहे भले ही मेरी ना, ये नेक यानी क्या होती है गर्दन, भले ही मेरी गर्दन आउट, चाहे आउट हो जाए, चाहे कट के साइड में चली जाए, लेकिन मैंने वो चिपक गया इस बात, इस बात पर चिपक गया कि भाई मैं ये काम करूँगा। इसका मतलब क्या कर लिया भाई साहब ने, मतलब स्टक his neck out, चाहे भले ही नाक, जैसे कई बार आप कहते हो ना कि यार मैं ये काम करके रहूँगा, भले ही मेरी नेक है वो आउट हो जाए, शरीर से अलग हो जाए, मैं चिपक एकदम इस काम को करूँगा, ठीक है। तो ऐसे ही उसने सीएम ने भी ऐसा ही किया। इसका मतलब उसने शपथ ली ना, शपथ तो नहीं ली, शपथ लेने में कौन सी कोई रिस्क थोड़ी है यार, शपथ तो लेता ही नॉर्मली काम है। To, to टे took a risk, second form है तो यहाँ सेकंड फॉर्म आ गया टुक ए रिस्क, उसने रिस्क ली। या फिर एक्सटेंड हेल्प, विस्तृत या सहायता की बात हो रही है, कॉज एम्ब्रेसमेंट, या ऐसा है कि उसने एम, अपने आप को एम्ब्रेसमेंट किया, मतलब घबराहट हुई, उलझन हुई, या उसको ऐसे कह सकते हो। तो यहाँ पे मतलब है कि उसने, अ, जैसे गर्दन कटने का काम हो रहा है तो ये क्या चीज़ है भाई, टुक अ रिस्क। तो इस फ्रेंड्स का आंसर क्या हो गया, टुक ए रिस्क। तो याद रखिएगा स्टक his neck out का मतलब क्या होता है, टुक ए रिस्क। तो ये भी वर्ड आपके ध्यान में आ गया। नेक्स्ट वर्ड की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंड, बोलेगा हैरासिड बाई। तो हैरासिड का मतलब पहले से तो आप परेशानी या, या परेशान कह सकते हो, बाई रिपीटेड ऑफ इनजस्टिस, यानी अन्यायोचित जो कार्य हो रहा है बार बार रिपीट हो, उससे हैरासिड परेशान हो गया था वो। लेकिन याद रखिए फ्रेंड, ही डिसाइडेड, लेकिन उसने निश्चय कर लिया to put foot down, to put foot down, to put his foot down. देखो क्या है यहाँ पे वर्ड बता हूँ, पुट his foot down, यहाँ हिज है, बता देता हूँ मैं, पुट his foot down. लेकिन उसने पुट यानी रख दिए, हिज यानी अपने, फुट, फुट यहाँ पे क्या है सिंगुलर नाउन, इसका प्लूरल क्या होता है, तो प्लूरल आपको बता दूं वाउल चेंज होने वाला पड़ा होगा, फिट होता है। प्लूरल क्या होता है भाई, फुट का प्लूरल क्या होता है, फिट होता है। ओके, तो इसका मतलब है कि इसको बार बार अनुचित ढंग से उसे बार बार क्या किया गया है भाई, हैरासित परेशान किया गया, लेकिन उसने अपने पाँव वहाँ पे जमा दिए, अंगद की तरह पाँव जमा दिए। मतलब अंगद था रामायण में, आपने सुना होगा, अंगद बंदा था, वो गया था लंका में, तो रावण ने बैठने के लिए जगह नहीं दी, तो लेकिन उसने अपने पाँव वहाँ पे जमा दिए। बाद में रावण ने पकड़ने की कोशिश की तो उसने पैर अपना उठा लिया था, बोले ए मूर्ख, पढ़ना है तो भगवान श्री राम के चरणों में पढ़, मेरे चरणों में क्या रखा है। तो इसका मतलब ऐसा ही भाई साहब ने भी ऐसा ही कर लिया, बार बार उसको क्या किया गया जी जी हैरासित परेशान किया गया, लेकिन उसने अपना पैर वहीं पर जमा दिया। इसका मतलब रिजाइन, नॉट टू यील्ड, समर्पण नहीं किया अपने आप को, रिजाइन, रिजाइन कर दिया। रिजाइन का मतलब त्याग पत्र दे दिया है। To save the proposal unconditionally, या विड्रॉ वापस खींच लिया है, ऐसा कुछ। तो बताओ भाई, आपने अपने पैर जमा लिए, मतलब क्या हो गया इसका आंसर? आंसर बताओगे भाई? बोलो भाई आंसर बोलो, आपके हिसाब से क्या होगा? तो नॉट टू यील्ड मतलब अपने आप को समर्पण नहीं किया, अपने आप को त्यागा नहीं उसने, नॉट गिव अप, अपने आप को गिव अप नहीं किया उसने, मतलब अपने पैर जमा लिए। जैसे आपने देखा डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर कौन है, जॉन सीना है, वो क्या कहता है, नेवर गिव अप, कभी मत अपने आप को मत छोड़ो। तो आप कंपटीशन तैयारी कर रहे हो, बार बार आप फेल होते हो, कोई बात नहीं है, लेकिन पुट इज फुट डाउन, अपने पैरों को पुट इज फुट डाउन रखो, मतलब नॉट टू यील्ड, अपन को छोड़ना नहीं है, त्यागना नहीं है, जब तक जॉब अपन को नहीं मिलता, अपना टारगेट हासिल नहीं होता, सक्सेस नहीं मिलती है। Okay friends, put his foot down का मतलब क्या होता है, एक बार बोलिए, रिपीट कीजिए, not to yield. Next idioms की तरफ। ओके, मज़ा आ रहा होगा, मज़ा आ रहा तो भाई लाइक करें, लाइक करें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को फटाफट फ्रेंड, रिक्वेस्ट है आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन इज बिल्ड, पढ़ना चाहूँगा भाई। सिक्स क्वेश्चन है भाई, आंसर आप देख सकते हो, मौका मिल रहा है आपको यहाँ पॉज करके वीडियो को आंसर आप खुद पहले देख सकते हो जी। अब पढ़ देता हूँ। He is build a big business empire, उसने बड़ा बिल्ट, बिल्ट यहाँ सेकंड थर्ड फॉर्म है, has plus V third, third form है बिल्ड की। ही हैज बिल्ड, उसने बना लिया है बिग बिजनेस एम्पायर, एक व्यापार का बड़ा साम्राज्य उसने बना लिया था या बना लिया है। बाय his शार्प प्रैक्टिसेस, अब देखो शार्प का मतलब होता है धारदार, तलवार के दम पे। ऐसे मान लो शार्प पेन क्या होती है, मान लो तलवार है, शॉर्ट है, उसके प्रैक्टिसेस का मतलब उसकी प्रैक्टिस करके बार बार बना लिया, मेरे गर्दन पे रखा है आपके भाई साहब हफ्ता निकालो, ठीक है।
तो ऐसे मेरे से पैसे ले गया, फिर शार्प अपनी बंदूक दिखाई, शार्प अपनी धारदार तलवार दिखाई या अपना कृपाण दिखाया है, ऐसे मान लो, ठीक है, ड्रेग आपने अपना खंजर दिखाया और उस शार्प से और practice बार बार ऐसी practice की, लोगों से पैसे लिए और उसने क्या बना लिया, एक बिजनेस एम्पायर खड़ा कर लिया, बड़ा एक साम्राज्य व्यापार का बड़ा साम्राज्य खड़ा कर लिया। इसका मतलब बड़ा साम्राज्य व्यापार खड़ा कर लिया, वो कैसे कर लिया भाई, शार्प practice से कर लिया, मतलब धारदार चीज़ें दिखाई कर लिया। It means काम तो गलत ही है, एक्सट्रीम हार्डवर्क नहीं है भाई। कीन बिजनेस स्किल है क्या, नहीं है। कीन का मतलब होता है उत्सुक, बिजनेस व्यापार और स्किल एंड दक्षता होती है। डिसऑनेस्ट डीलिंग्स, बेईमानी से, शार्प इंटेलिजेंस, तर्क तीक्ष्ण बुद्धि थी उसके पास, या नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं ना भाई। उसने बड़ा बिजनेस एम्पायर खड़ा किया, वो भी कैसे, शार्प practice से। इसका मतलब है फ्रेंड्स वो क्या है, डिसऑनेस्ट डीलिंग्स, बेईमानी ढंग से किया। मतलब यार आपकी शार्प तलवार आपकी गर्दन पे रखेगा तो बेईमानी हुई ना, आप वहाँ से आप पैसे लेके जा रहा है तो बेईमानी हुई। तो फ्रेंड्स एक बार बोलेंगे आप, शार्प practice का मतलब क्या होता है, शार्प practice का मतलब होता है डिसऑनेस्ट डील्स, बेईमानी से। ओके, ये भी ध्यान में आ गया होगा। नेक्स्ट idiom की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट idiom है भाई क्या, हैंड इन ग्लव। ओके, इसको मैं सेंटेंस में पढ़ते हैं, the secretary and the treasurer. देखो दो नाउन एंड से जुड़े होते हैं, प्लूरल होते हैं। याद रखिए दो नाउन एंड से जुड़े हुए और दोनों के साथ ही आर्टिकल हो तो वो अलग-अलग व्यक्ति होंगे और वर्ब भी उनके साथ प्लूरल ही आएगी। पहले के साथ आर्टिकल और आगे वाले के साथ यहाँ आर्टिकल नहीं होता, तो दोनों आदमी एक ही होते भाई। मतलब यहाँ पे आप कह सकते हो कि आदमी एक है, प्रोफेशन दो है उनका, मतलब व्यवसाय दो हो सकता है उसका, पद दो हो सकता है, लेकिन आदमी तो एक ही है। यदि आर्टिकल एक ही होता। अब यहाँ पे दोनों के साथ आर्टिकल लगा हुआ, देखो यहाँ भी आर्टिकल है और यहाँ भी आर्टिकल है, इसका मतलब दोनों अलग अलग है, आर वर्ब बाई है। अब मीनिंग की बात कर लेते हैं। The secretary या सचिव होता है और ट्रेजर का मतलब होता है खजांची, जो खजाने का ध्यान रखता है। सेक्रेटरी और ट्रेजर है are hand in glove with, मतलब क्या है भाई, विद ईच अदर। अब आप यहाँ पे भी थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे, ईच अदर का प्रयोग ग्रामर में ईच अदर का प्रयोग दो के लिए किया जाता है, दो ही व्यक्ति है, देख लीजिएगा यहाँ पे, ठीक है। तो सेक्रेटरी और ट्रेजर ने are hand in glove with each other, एक दूसरे के साथ कैसा संबंध है भाई, हैंड यानी होता है हाथ और ग्लोव यानी होता है दस्ताने। दस्ताने कहाँ पहनते हैं, हाथ में पहनते हैं। तो इसका मतलब होता है बिना दस्ताने के आप काम करेंगे तो आप दस्तानों के साथ काम करते हो तो आपके हाथ को पूरी सेफ्टी मिलती है। तो आपका हैंड इन ग्लव सिस्टम है, मतलब कैसा संबंध है भाई, चोली दामन का साथ है। चोली दामन का साथ होना मतलब वेरी गुड फ्रेंड्स, एक दूसरे क्या है, एक दूसरे के वो बहुत अच्छे दोस्त हैं। एक दूसरे क्या है भाई, एक दूसरे के वो बहुत अच्छे दोस्त हैं, यानी वेरी गुड फ्रेंड्स। कौन, सेक्रेटरी और ट्रेजर है, वो ऐसा संबंध है उनका, हैंड इन ग्लव है। ये ग्लव के साथ हैंड, अब ग्लव को आप और कहीं नहीं पहन सकते, हाथ में पहन सकते हैं। ऐसे ही उनके दोस्त, दोनों के बीच में इतनी गहरी दोस्ती है, मतलब वेरी गुड फ्रेंड्स है। कंस्टेंटली फाइटिंग नहीं है, एसोसिएट इन सम एक्शन नहीं है। और भी इसके ऑप्शन दो और है, सस्पिशियस ऑफ ईच अदर, एक दूसरे के बीच में संदेह कुछ भी नहीं है, नन ऑफ these, इनमें से कोई सा आंसर नहीं, नहीं भाई। अब फिर से मैं रिपीट करना चाहूँगा, बच्चे बताएंगे हैंड इन ग्लव का मतलब क्या होता है, आप बोलोगे वेरी गुड फ्रेंड्स। कैसे दोस्त है भाई, very good friends. Okay, next word की तरफ चलते हैं, ठीक है। लाइक कीजिए भाई, आपको इंटरेस्ट आ रहा, समझ में आ रहा है तो। क्वेश्चन है एक मिनट, यहाँ पे ये जो idioms लिखा हुआ है, मैं थोड़ा सा यहाँ पे तो लिखा नहीं तो मैं लिख देता हूँ under his T H U M और बी ऐसे लिखा हुआ है। थंब है, टी एच यू एम थंब यानी जानते हो ना क्या होता है? थंब यानी क्या होता है भाई? थंब यानी अंगूठा होता है, तो क्या होता है? ओके, डिस्कस करें। He never like the idea of keeping his wife, he never, वो कभी पसंद नहीं करता। ही नेवर लाइक, उसने पसंद नहीं किया the idea of keeping his wife, अपने जो पत्नी के विचारों को है उसने कभी पसंद नहीं किया। अंडर his thumb, क्योंकि वो under his thumb, and so he let her, उसने छोड़ दिया। सो ही लेट हर, उसने छोड़ दिया, क्या छोड़ दिया जी? Do what she like, कि उसको करने दो, जैसा वो करती है ना मेरी वाइफ उसको वैसा ही करने दो यार, उसने उसको छोड़ दिया। इसका मतलब अंडर his thumb का मतलब क्या होता है? प्रेस्ड है, देखो यहाँ पे स्पेस है, P R E double S C D, press down, unduly under control. अब अनड्यूली का मतलब होता है अनावश्यक रूप से अंडर कंट्रोल है। और बिलो his thumb, थंब या अंगूठे के नीचे की तरफ बात हो रही है, नहीं भाई ये तो प्रॉपर मीनिंग हो गया, अंगूठे के नीचे की थोड़ी बात हो रही है। अंडर थंब का मतलब प्रॉपर थोड़ी होता है, ऐसे वर्ड्स के हिसाब से नहीं होता, idioms का मीनिंग तो हटके होता है। अंडर टायरनिकल कंडीशन, टायरनिकल का मतलब होता है अत्याचारपूर्ण या अन्यायी या दमनकारी होता है। नन ऑफ these इनमें से कौन सा है? तो अंडर his thumb का मतलब क्या है? अंडर his thumb अंगूठे के नीचे की बात, मतलब सेंस के आधार पे आप सोचो क्या होता है, फिर आप मेरे को बताएँगे, रिपीट करेंगे। तो मैंने कहा था अनड्यूली, अनड्यूली अंडर कंट्रोल मतलब अनावश्यक रूप से वो अंडर कंट्रोल है। अंडर his thumb अपने पाइप, मतलब वो एक idioms भी है, जोरू का गुलाम है, मतलब वो कुछ नहीं कर सकता है, वो कहता है कि भाई उसको जो करना है वो करने दीजिए, मतलब आदमी कैसा है भाई, आदमी अंडर his unduly अनावश्यक रूप से अंडर कंट्रोल है, unduly under control. Under his thumb का मतलब वाइफ कैसी है भाई, अनड्यूली अंडर कंट्रोल है, मतलब यहाँ पे अनावश्यक रूप से वो अंडर कंट्रोल है। तो यहाँ पे अंडर his thumb का मतलब होता है unduly under control. I hope कि आपको ये भी वर्ड ध्यान में आ गया होगा। बिलो थंब नहीं होगा, अनड्यूली अंडर कंट्रोल होगा, ठीक है। वैसे idioms भी आती है, जोरू का गुलाम, वो idioms है हैंड पैक्ड मैन, जोरू का गुलाम, hand packed man. Next idiom की तरफ चलते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट ईडियम है, उसकी तरफ बात करें पहले तो। ओके करें स्टार्ट। It is time, समय हो गया है, that professor came down, professor आया from their ivory towers. Ivory tower का मतलब क्या होता है भाई, इसको बारे में बताना आपको। वैसे आइवरी का मैं बात करूँ प्रॉपर हिंदी मीनिंग की तो इसका मतलब होता है हाथी दांत। आइवरी का मतलब होता है हाथी दांत। और टावर्स आगे फ्रेंड्स देख लीजिए, word T O W T O W E R S towers है। Okay, ivory towers and study. तो यहाँ पे समय हो गया था, the professor came down आया फ्रॉम देयर आइवरी टावर्स। कहाँ से आइवरी टावर का मीनिंग आपको बताना है। एंड स्टडी अध्ययन किया उसने the real needs of student, वास्तविक आवश्यकता क्या है विद्यार्थियों की, तो वो किस कहाँ से आया, और उसने कहा कि वास्तविक स्टडी करके आया, मतलब अब आपको बताना कि आया कहाँ से। वो डिटेचमेंट एंड यहाँ पे आप बात कर सकते हो कि इसका मीनिंग क्या होगा। तो सेक्लूजन, देखो डिटैचमेंट एंड सेक्लूजन, पहले तो मैं मीनिंग समझा देता हूँ आपको इनके। डिटैचमेंट का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं बात करूँ तो यहाँ पे वर्ड्स है डिटैचमेंट, उसका हिंदी मीनिंग की बात करूँ तो पृथक्करण होता है, और सेक्लूजन का मतलब होता है एकांतवास। तो यानी कि एक पृथक्करण एकांतवास से आया। टावर मेड बाई आइवरी, ना भाई दांत दांत का बना हुआ टावर नहीं की बात हो रही है, तो हुआ नहीं, प्रिजन जेल से आया, ड्रीम्स लैंड से आया। तो ऐसी यहाँ पे वर्ड्स मीनिंग नहीं है, तो आप बताएंगे इसका प्रॉपर मीनिंग क्या होता है। तो इसका प्रॉपर मीनिंग होता है आइवरी टावर्स, बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम एसएससी वाले बच्चे और एनडीए वाले बच्चे ध्यान दे। आइवरी टावर्स का मतलब होता है फ्रेंड्स डिटेचमेंट एंड सेक्लूजन, पृथक्करण और एकांतवास से वो चल के आया था और उसने जाना कि वास्तविक नीड्स क्या है विद्यार्थियों की। तो डिटेचमेंट एंड सेक्लूजन का मतलब होता है। नाइन का आंसर क्या होगा, नाइन का आंसर ए होगा फ्रेंड्स, ध्यान रखना। आइवरी टावर्स को फिर से रिपीट, आइवरी टावर्स का मतलब होता है detachment and seclusion. Okay, seclusion पढ़ेंगे इसको, इसका मतलब होता है एकांतवास। Okay, detachment and seclusion, answer A इसका प्रॉपर राइट होगा। तो फ्रेंड्स एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ, आइवरी टावर्स का मीनिंग क्या होता है, detachment and seclusion. Okay, next idiom की तरफ हम चलते हैं। डेली के दस हम डिस्कस करेंगे, तो practice में डेली में करवाता रहूँगा। यदि आप इंटरेस्टेड है तो शेयर करते रहे और सब्सक्राइब करना नहीं भूले। और हमारा वीडियो आप कैसे प्राप्त करें उसके लिए आप बेल आइकन को हिट कर लें फॉर न्यू अपडेट के लिए। ओके, लास्ट idiom idiom है, उसको मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ, ध्यान से समझिएगा। You have to be cool customer, ठीक है, you have to be cool customer and be patient if you want to get the best buy. आपको क्या होना पड़ेगा भाई, कूल कस्टमर का मतलब क्या होता है, देखो वर्ड से थोड़ा समझ सकते हो। Cool customer, have to be cool customer होना पड़ेगा आपको, एंड बी पैशेंट और धैर्यवान भी होना है। If you want to get, यदि आप क्या करना चाहते हो, बेस्ट बाई, सबसे अच्छा करना, बेस्ट सुपरलेटिव डिग्री आर्टिकल लगा हुआ है इससे पहले, और टू यहाँ पे टू प्लस बी है, सेमी मॉडल की बात हो रही है, टू आता है तो इज एम आर हो, वोजवर हो, हैज हैड के साथ टू प्लस बेस फॉर्म आती है। टू के साथ हमेशा क्या आती है जी, टू को क्या पसंद है, टू को बेस पसंद है। टू के बाद में क्या आती है, इन्फिनिटी आती है। टू को क्या पसंद है भाई, बेस पसंद है। इसको बेस फॉर्म बोलते हैं, ऐसे आप फर्जी भाषा में बोलते हो इसको first form, first form second form कुछ भी नहीं होता है, फर्स्ट फॉर्म नहीं होता, बेस फॉर्म होता है, पास्ट फॉर्म होता है। उसको ग्रामर में मैं डिटेल से चर्चा करूंगा कि क्या होता है। ओके, तो यहाँ पे बोल रहा है कि you have to be cool customer होना पड़ेगा और पेशेंट भी होना पड़ेगा if you want to get the best buy. यदि आप अच्छा खरीदना चाहते हो तो आपको क्या होना पड़ेगा, कूल कस्टमर। तो बहुत आसान है, आप बताएंगे मेरे को, बताओ भाई कूल कस्टमर का मीनिंग क्या है। Be calm and not be excitable, आपको एकदम काम होना है, शांत होना है, not be excitable, ज़्यादा उत्तेजना नहीं दिखानी है। Have a cool head, ठंडा माथा रखना है, मतलब माइंड हेड का मतलब है सर से है। बी अनकम्युनिकेटिव, बातचीत नहीं करनी है। बी चूसी, चूसी का मतलब होता है नकचढ़ा होता है, नुक्ताचीनी करना या तुनक मिजाज का आदमी होता है वो चूसी होता है। तो आपको चूसी नहीं बनना है, ओके, नहीं तो कोई चूस लेगा आपको। तो यहाँ पे वर्ड कौन सा है भाई, कूल कस्टमर बनना है, तब कि आप अच्छा खरीदना चाहते हो। जैसे अभी लॉकडाउन चल रहा है तो आप यदि तीन सरकार बार बार कह रही है, मोदी जी बार बार कह रहे हैं, सिर्फ तीन गज, तीन गज बोल रहे हैं, मतलब आपको सोशल डिस्टेंस बना के रखे रखेंगे। और किसी दुकान पे, राशन की दुकान पे कहीं से भी सामान लेने जाते हो और आप कूल कस्टमर बने हुए, बिल्कुल आप पूरे घेरे में खड़े हुए हो और तीन गज की दूरी बना के रखे हुए हो, तो आपको बिल्कुल सामान मिलेगा वहाँ पे और लोग भी आपकी रेस्पेक्ट करेंगे और लोग भी आपसे कुछ सीखने को आपको मिलेगा। ओके, और लोग आपसे सीखेंगे कि वाकई में आपने क्या किया, सोशल डिस्टेंस का ध्यान रखा। और सोशल डिस्टेंस बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। कोविड नाइन्टीन का बस एक ही रेमेडी है, एक ही इलाज है, एक ही पैनेसिया है उसका, सोशल डिस्टेंसिंग। ओके, तो कूल कस्टमर का मीनिंग क्या होगा, यहाँ पे बहुत आसान है। कूल कस्टमर का मतलब हो गया be calm, not be excitable. Excitable नहीं दिखाना अपने आप को, बी काम रखना, बिल्कुल शांत रखना, नॉट बी एक्साइटेबल नहीं बनना है। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे आज आपने idioms डिस्कस किया, मैं फिर से फटाफट इनको रिपीट कर देता हूँ, एक बार आपको बोलना है बस मेरे साथ। बोलो भाई, यहाँ पे पहला फर्स्ट इडियम था रैंक एंड फाइल का मतलब क्या था? रैंक एंड फाइल का मतलब द ऑर्डिनरी मेंबर्स। नेक्स्ट था वाइप द नोज, नाक नीचे से पूछी, इसका मतलब चीटेड धोखा किया है। I have bone to pick, I am angry, आपकी यदि कोई भी बोन को खींचेगा तो आप क्या होंगे, गुस्से में लाल हो जाएंगे। स्टक हिज नेक आउट, लाइक गर्दन उड़ जाए, मतलब आपने टुक ए रिस्क, रिस्क लिए। और पुट हिज फुट डाउन, मतलब आपने पैर जमा दिए, नॉट टू यील्ड, अब आप नहीं तय वो अंगद की तरह हो गए। सारा practice किया आपने, धारदार हथियार से बार बार आपने लोगों को के ऊपर धारदार हथियार रखा, इसका मतलब आपने कैसा बिजनेस किया, डिसऑनेस्ट डील, बेईमानी से। हैंड इन ग्लव, चोली दामन का साथ है भाई, वेरी गुड फ्रेंड्स है। अंडर हिज थंब है तो अनड्यूली अंडर कंट्रोल है, अनावश्यक रूप से है। आइवरी टावर्स है, आइवरी टावर्स का मतलब डिटेचमेंट एंड सेक्लूजन, मतलब वो एकांतवास से पृथक्करण होकर आया था। कूल कस्टमर बने हुए तो be calm and not be excited. I hope कि आपको सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। मैं डेली अब practice कराता रहूँगा idioms एंड phrases की, क्योंकि एयरफोर्स के एग्जाम्स होंगे और भी एग्जाम्स होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को ज़्यादा ज़्यादा से आप शेयर करना नहीं भूलें, क्योंकि यदि आप लोगों का सपोर्ट रहा तो हम आपको और भी अच्छे अच्छे कंटेंट देते रहेंगे। ये आप लोगों का ही सपोर्ट है। Thanks to all my students कि आप लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हो और वन के सब्सक्राइबर कंप्लीट करने वाले हैं अपन। आपका सपोर्ट रहा तो अपन बहुत आगे तक जाएंगे। बस आपकी दुआएं और आपका सपोर्ट चाहिए मुझे, और कुछ नहीं चाहिए फ्रेंड्स। अभी थोड़े दिन बाद में लाइव आएंगे हम और लाइव सेशन में आपको पूरी ग्रामर में लाइव आके ही आपको पढ़ाऊंगा। Thank you so much.